हेलो एवरिवान मैं डॉक्टर प्रगती गुपता और आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अपने एक पेशिंट से जिनको इनीशिली 2018 में स्टोक हुआ था जब हमेटोमा बना था और 2022 में उन्हें जब दुबारा स्टोक हुआ वहाँ पर क्लॉट बना तो लेफ्ट स स्टार्ट हुई थी और उसके बाद जब वो हमारे पास विजट किया है उन्हेंने फॉर्स टैंग डाट वस 18 ओफ नवेंबर 2023 उसके दुरान उनका ट्रीटमेंट अभी तक चल रहा है और काफी अच्छी रिकवरी देखने को मिली है इनिशली जो फेस था जब हमारे बास दिलिब जी आये थे उस टाइंग लेफ्ट साइड वीकनेस उनके हाथ पैर में काफी जादा थी चलने के तरीके में पैर घसीट कर चलते थे ड्रागिंग गेट था नी बेंडेड रहता था और एक्स्टेंशन नहीं हो पाता था मतलब भुटना पूरा अच्छे से खुल न अब ही जो गेट का पैटन था मतलब चलने का तरीका था वह भी इंप्रोवड है स्टिफनेस काफी बेटर हो गई है मौनिंग में हलकी फुल के मैसूस होती है एक्सरसाइज करने के बाद वह भी बेटर हो जाती है प्लस जो स्पीच में इसूस थे वह भी काफी हद तक कर चुके हैं डेली रुटीन में अपना सारा काम कर रहे हैं ओफिस भी जा रहे हैं तो आए दिलिप जी की जुबानी जानते हैं कि इनिशली प्रॉब्लम स्टार्ट कैसे हुई और कैसे उन्हें पता चला कि साइंस अंजीन में इस बिमारी का इलाज होता है तो दिलिप जी कि इनिशली जब प्रॉब्लम स्टार्ट हुई मुझे वहां से बताइए कि दिकत शुरू कैसे हुई जो 2018 में परिशानी आए पर चुरू के जो 2018 में परिखल रहा था जी खना कागे और किर गिया बाद मत ये किशन में अच्छा और लॉग हो गया रूम में लॉग था भार तो वह को आके मेरा रूम में चेक्किया में अंधर में नॉग था जो निकल के पाज़ड़ा अब निकल के और रहे रहे तो वहा था तब ही मिटम हो वा था तो में अपरिशन हुआ थीक है उसके बार लिकिन पोई वीकनेस नहीं आया था हाथ पैन में बट 2022 में दुबारा स हाथ जुल देक्ती नहीं तो साइस एंजित्स हीके के बारे नाप्पु कैसे पता चला के यहां पर पर लाज ये ट्र alltså तो दूरिंग फाइम उप्टीमें आपका जर्नी कैसा रहा हमारे साथ जो आज पेनी का इलाज चला है आपका इलाज चला है आपका इलाज अच्छा है इलाज बेटर है यह बाता है अच्छी एरिंग प्रकॉर रहे हैं है करते हैं प्रोब्लों को चींग सोलुशन भी बताते हैं ठीक है अच्छे से फॉलो करें ठीक है और अलोपेटिक मेडिसन्स जो आपकी कुन पतला दिने की चनली उससे भी खा रहे हैं ठीक है तो आपने जैसे जाना दिलिग जी से कि इनका जर्नी कैसा ना फाइव मन्स का जो रिकवरी फेज में क्यूंकि अब सर आलेसिस के पेशिन्स को लगता है ति एक बार दिक्कत हो गई हम ठीक नहीं हो सकते यहां पर इनकी कंडिशन के अंदर इनकी ब्रेन की सर्जरी भी हुई थी हमटोबा के लिए उस ताइन इन्हें कोई दिक्कत नहीं आई थी लेफ्ट साइड वीक्नेस भी नहीं थी बट 2022 में जो दुबारा से स्टोक हुआ जो क्लॉट फॉर्मिशन हुआ उसकी वज़े से दिक्कत आ गई तो तब से यह प्रेकॉशन के साथ फ्रीट्मेंट को फॉलो करने हैं जब यह नवेंबर में विजिफ किया था और जो गाइड लाइस दी गई थी उसको अच्छे से इनों फॉलो भी किया तो अभी आप इन्हें देख भी सकते हैं कि काफे इची रिकवरी आ गई है एक बार जिलिपजी मुझे थोड़ा सा चल के दिखा देजिए कि अभी पहले से स्पीड वेटर ने चलने का थीक है अब जो पहले द्राइब करता था वो ठीक हो चुका है ठीक है अब भी अभी बेटर लगता है तो अपने जैसे देखा दिलिप जी के अंदर बहुत अच्छी रिकवरी देखने को मिली है फाइव उन्स ओफ ट्रीटमेंट के दौरान पेशिंट्स हमसे पूछते हैं कि अगर लकवा पुराना हो गया है या दुबारा से हुआ है बारबा शोक हुआ है तो क्या हमें रिकव अपने जैसे दिलिप जी ठीक हो है आप एफट बिल्कूल मत छोड़िए जैसे दिलिप जी ठीक हो हैं आप पर अपने ध्यान भी रख रहे हैं तो जरूरी होता है कि अपने लाइफ साइड को मॉडिफाइव करना मतलब उसके अंदर सुधान लाना गाइडलाइन्स को फॉ सकते हैं तो आपके अंदर भी शौन ली रिकवरी आ सकती है दुबारा से आप इंडिपेंडेंट हो सकते हैं तो सभी पेशिंस के लिए मेरा एक ही मेसेज है कि आप एफट बिल्कूल मत छोड़िए जैसे दिलिप जी ठीक हो हैं आप भी हो सकते हैं बस आपको अपना लगा सकते हैं अगर आम विजित नहीं कर पा रहें अपनी रिपोर्ट शेयर कर सकते हैं और हमसे आकन मिल सकते हैं और जल्दी से जल्दी इस बिमारी से निजात पा सकते हैं